नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे इस चैनल MasterToyaj में। कृपया चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो को लाइक करें। आज के अपने इस वीडियो में हम ctet के 17 जनवरी के पेपर को का एनालिसिस देखेंगे। आइए देखते हैं। पहला क्वेश्चन, और इसमें दिया है जननांग की उम्र क्या है। इसमें फ्रायड के अनुसार जननांग की उम्र 15 वर्ष बताई गई है। अगला क्वेश्चन है, संविधान की आठवीं अनुसूची में कितनी भाषाएं हैं? आठवीं अनुसूची में 22 भाषाएं हैं, जो कि संविधान के अनुच्छेद तीन सौ तिरालीस फर्स्ट के अनुसार वर्णित हैं। मूल संविधान में 14 भाषाएं थी, जबकि 15वीं भाषा सिंधी है इक्कीसवां संविधान संशोधन के तहत, और इकहत्तरवां संविधान संशोधन के तहत नेपाली, मणिपुरी और कोंकणी भाषा को जोड़ा गया था, तथा बानवेवां संविधान संशोधन के तहत बोडो, डोंगरी, मैथिली और संथाली भाषा को जोड़ा गया था। अगला क्वेश्चन है, कोहलबर्ग के सिद्धांत का नाम क्या है? कोहलबर्ग ने नैतिक विकास का सिद्धांत दिया है, जिसमें पूर्व परंपरागत स्तर 3 से 10 वर्ष और परंपरागत स्तर 10 से 13 वर्ष और उत्तर परंपरागत स्तर 13 वर्ष से अधिक उम्र के बच्चों के लिए है, जिसे प्री कन्वेंशनल, कन्वेंशनल और पोस्ट कन्वेंशनल कहते हैं। अगला क्वेश्चन है, पहली 20 सम संख्याओं का मध्यमान संख्या कितना है? सम संख्याओं का इसमें मध्यमान मतलब औसत होता है, तो इसमें जब सम संख्याओं का मध्यमान पूछेगा तो n प्लस वन करते हैं, यानी n बराबर बीस दिया है तो बीस प्लस एक बराबर इक्कीस हो जाएगा। जैसे अगर दे दिया गया कि प्रथम तीन सम संख्याओं का मध्यमान तो ये चार होगा, केवल उसमें एक जोड़ देंगे। जैसे देखिए दो प्लस चार प्लस छः है, बटे तीन करेंगे तो यहाँ छः चार दस दो बारह हो जाएगा, तो बारह बटे तीन करेंगे तो यहाँ हो जाएगा चार। मतलब अगर तीन संख्याओं का पूछा तो चार आया, ऐसे ही बीस सम संख्याओं का पूछा तो उसका आंसर इक्कीस होगा। अगला क्वेश्चन है, हिंदी, तेलुगु, संस्कृत, मलयालम में कौन सी शास्त्रीय भाषा नहीं है? शास्त्रीय भाषा की संख्या छः है, तमिल है, संस्कृत है, कन्नड़ है, तेलुगु है, मलयालम है और उड़िया है। सबसे लास्ट में उड़िया को 2014 में जोड़ा गया था, इसमें हिंदी शास्त्रीय भाषा नहीं है। अगला क्वेश्चन है, हमारे देश की राजधानी दिल्ली से चंडीगढ़ और दिल्ली से देहरादून की स्थिति क्या है? दिल्ली से चंडीगढ़, चंडीगढ़ पंजाब में है जो कि उत्तर पश्चिम में स्थित है, और दिल्ली से देहरादून की स्थिति उत्तर पूर्व में है। अगला क्वेश्चन है, चांगपा जनजाति भेड़ बकरियों को किस में रखते हैं या कहाँ रखते हैं? तो उसका सही आंसर है लेखा में। भेड़ बकरियां जहाँ रहती हैं उसे लेखा कहते हैं। अगला टॉपिक है जीन पियाजे, लेव वाइगोत्स्की, कोहलबर्ग और फ्रायड के टॉपिक से क्वेश्चन पूछे गए थे। ctet में इन टॉपिक से जीन पियाजे, वाइगोत्स्की, कोहलबर्ग और फ्रायड के टॉपिक से क्वेश्चन पूछे गए थे, इन्हें अवश्य पढ़ें।
अगला क्वेश्चन है, उचित भिन्न और अनुचित भिन्न का गुणा करने पर वैल्यू क्या होगा? उचित भिन्न से बड़ी होगी या अनुचित भिन्न से छोटी होगी? तो उचित भिन्न उसे कहते हैं जिसका अंश छोटा हो और हर बड़ा हो। जैसे तीन बटे चार है तो ये इसका अंश छोटा है और हर बड़ा है। ऐसे ही अगर ले चार बटे पाँच लें तो ये भी उचित भिन्न है। अनुचित भिन्न में क्या होता है, इसमें अंश बड़ा होता है और हर छोटा होता है। तो कह रहा है कि उचित भिन्न और अनुचित भिन्न का गुणा करने पर मान क्या होगा? तो अगर हम उचित भिन्न ले तीन बटे चार और अनुचित भिन्न हो जाएगा हमारा चार बटे तीन, ये हो जाएगा बारह बटे बारह हो जाएगा, काटेंगे तो एक हो जाएगा। तो ये जो तीन बटे चार है ये एक से छोटा है, मतलब उचित भिन्न से बड़ा होगा इसका मान, उचित भिन्न से बड़ा ये आंसर होगा। अगला क्वेश्चन है, बावड़ी किसे कहते हैं? बावड़ी कुओं को कहा, कुओं को कहा जाता है बावड़ी। अगला क्वेश्चन है, एक से पचास तक अभाज्य युग्म की संख्या कितनी है? अभाज्य युग्म मतलब जिसके बीच का अंतर दो है, जैसे कि यहाँ देखिए तीन पाँच है अभाज्य युग्म में, फिर यहाँ हो जाएगा सात सात नौ नहीं हो जाएगा, फिर यहाँ हो जाएगा नौ ग्यारह होगा, फिर ग्यारह तेरह हो जाएगा, फिर यहाँ हो जाएगा सत्रह उन्नीस हो जाएगा, फिर यहाँ हो जाएगा उनतीस इकतीस हो जाएगा, फिर हो जाएगा हमारा इकतालीस और तिरालीस। अभाज्य युग्म की संख्या छः होगी, एक दो तीन चार पाँच और छः अभाज्य युग्म। अगला क्वेश्चन है, चांगपा जनजाति कहाँ पाई जाती है? चांगपा जनजाति ठंडे रेगिस्तान वाले क्षेत्र में, पहाड़ी इलाकों के मैदानी क्षेत्र में, ये पहाड़ी इलाकों में पाए जाते हैं। अगला क्वेश्चन है, एक बालक समाचार पत्र में रोचक तथ्य जानने के लिए उसे कैसे पढ़ेगा? तो उसे सरसरी नज़र से पढ़ेगा। जब बालक को रोचक तथ्य पढ़ना है तो उसे सरसरी नज़र से, अगर बारीकी से पढ़ेगा तो वो पूरा समाचार पत्र पढ़ता ही रहेगा। अगला क्वेश्चन है, जेंडर की समझ समझ बच्चों को कितनी आयु में आती है? लगभग चार वर्ष में जेंडर की समझ बच्चों में स्टार्ट हो जाती है। अगला क्वेश्चन है, पाठ योजना कब बनाते हैं? पाठ योजना टीचिंग से पहले बनाया जाता है, टीचिंग के दौरान, टीचिंग के बाद में। तो इसका सही आंसर है टीचिंग के पहले। पहले पाठ योजना बनाते हैं फिर बच्चों को पढ़ाते हैं। लैंगिक भूमिकाएं किस उम्र में शुरू होती हैं? चार वर्ष में शुरू होती हैं लैंगिक भूमिकाएं। उसमें बच्चा जानना स्टार्ट जानना शुरू कर देता है कि मतलब कौन लड़का है कौन लड़की है, उनमें एहसास शुरू हो जाता है। अगला क्वेश्चन है, एक शिक्षिका विभिन्न सब्जियां दिखा रही है, उसमें लहसुन का कौन सा भाग दिखाया है? लहसुन का जो भाग है वो जड़ होता है। एक लड़की दोहराव वाला व्यवहार दिखाती है और उसे दोस्त बनाने में मुश्किल होती है, लेकिन उसका ध्यान अच्छा है, यह आत्मकेंद्रित व्यवहार कर रही है। वह आत्मकेंद्रित व्यवहार कर रही है, मतलब केवल अपने पे ध्यान दे रही है। अगला क्वेश्चन है, एक शिक्षक रोपण की गतिविधि कर रहा है तो रूही कहती है कि हम लड़कियां पौधों को पानी देंगे और लड़के मिट्टी खोदेंगे, शिक्षक क्या करेगा? इसका सही आंसर रूही से पूछे कि उसने ऐसा क्यों कहा और उस पर चर्चा करें। यह जेंडर रूढ़िवादिता पर आधारित क्वेश्चन है। अगला है अरेंजिंग, कॉम्बिनेशन, डी अरेंजिंग और डी कॉम्बिनेशन ऑफ, यह पियाजे से संबंधित है, जो कि संगठन और या ऑर्गेनाइजेशन से संबंधित है।
अगला है आईक्यू की अवधारणा उपयुक्त क्यों नहीं है? इसका सही आंसर है सांस्कृतिक पूर्वाग्रह के कारण। किसी समस्या को हल करने की सामान्य रणनीति क्या कहलाती है? अनुमानी विधि है या ह्यूरिस्टिक विधि या खोज विधि से कहते हैं। अगला क्वेश्चन है, लेव वाइगोत्स्की के अनुसार बच्चे और वयस्क मिलकर ज्ञान का निर्माण करते हैं। यह समीपस्थ विकास क्षेत्र है का किस भाग में आता है? पूछा है क्षेत्र के बाहर, भीतर या आगे, ये क्वेश्चन में पूछा गया है। जेड पी डी इसी को कहते हैं, जो ना प्रॉक्सिमल डेवलपमेंट। ये इसका सही आंसर है के भीतर होगा, जेड पी डी के भीतर। अगला क्वेश्चन है, छात्र प्रभावी ढंग से सीख सकते हैं, भय के कारण तो कभी सीखेंगे नहीं। इसका सही आंसर है उत्साह होने पर। विशेष जानकारी के लिए पढ़ना स्कैनिंग कहलाता है। ऐसा क्वेश्चन हर शिफ्ट में पूछा जा रहा है। कोई भी छात्र विशेष जानकारी के लिए पढ़ रहा है तो उसे क्या कहेंगे? उसे स्कैनिंग कहेंगे। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से एक का मानना है कि सामाजिक अंतरक्रिया द्वारा भाषा सीखना लेव वाइगोत्स्की सामाजिक सांस्कृतिक सिद्धांत है। अगला क्वेश्चन है, जब शिक्षक प्रदान करते हैं तो बच्चे सबसे अच्छे सबसे अच्छा सीखते हैं निर्देशित विधि से, यानी गाइडेंस। जब उन्हें अच्छा मिलेगा तो सबसे अच्छा सीखेंगे। अगला है, यहाँ तक कि एक बच्चा भी विभिन्न समस्याओं को हल करने में सक्षम है, लेकिन अमूर्त समस्याओं को हल करने में कठिनाई महसूस करता है। बच्चा किस अवस्था में है? यह जीन पियाजे की तीसरी अवस्था है जो मूर्त संक्रियात्मक अवस्था है, सात से ग्यारह वर्ष इस अवस्था के अंतर्गत बच्चा आएगा। अमूर्त समस्याओं को हल करेगा तो वो आ जाएगा चौथी अवस्था, अमूर्त संक्रियात्मक अवस्था में, यानी औपचारिक संक्रियात्मक अवस्था। इसमें अमूर्त चिंतन करता है, तर्क करता है, वाचिक प्राकल्पना करता है, निगमनात्मक चिंतन करता है। ये सब औपचारिक संक्रियात्मक अवस्था के अंतर्गत होता है। अगला क्वेश्चन है, शिक्षक ने पाया कि एक बच्चा उस भाषा को समझने में विफल रहता है जिससे वह पीड़ित हो सकता है। इसका सही आंसर है डिस्फेजिया। डिस्कैलकुलिया क्या होता है? गणितीय कौशल संबंधी समस्या होती है। डिस्ग्राफिया लेखन संबंधी समस्या है और डिसलेक्सिया पठन संबंधी समस्या है और डिस्फेजिया वाक विकार यानी भाषा संबंधी समस्या है। अगला क्वेश्चन है, किसको कपड़े में छानकर प्राप्त कर सकते हैं? ऐसा क्वेश्चन पूछा गया था, उसमें ऑप्शन था चाक पाउडर और हल्दी। इसका सही आंसर है। अगला क्वेश्चन है, केंद्र शासित प्रदेश का समूह है। इसमें सही ऑप्शन चंडीगढ़ और पुदुचेरी था। एक क्वेश्चन था, एक बच्चा दिल्ली से हैदराबाद गया, उसने हिंदी भाषा के साथ वहाँ की भाषा समाज से अर्जित की, इसे क्या कहेंगे? इसे भाषा अर्जन कहेंगे। भाषा वो सीख रहा है, दूसरी भाषा को सीख रहा है एक जगह से दूसरे जगह जाकर, तो इसे लैंग्वेज एक्विशन कहते हैं। अगला क्वेश्चन है, भाषा क्या है? तो भाषा क्या है? भाषा एक नियमबद्ध प्रणाली है।
अगला क्वेश्चन है, देश की शिक्षा प्रणाली क्या है? तो ये त्रिभाषा सूत्र पर आधारित है देश की शिक्षा प्रणाली, जो कोठारी आयोग द्वारा उन्नीस सौ चौंसठ छाछठ में दिया गया था, जिसमें पहली भाषा मातृभाषा थी, दूसरी भाषा को हिंदी रखा गया था। अगला क्वेश्चन है, कोई छात्र अखबार में किस विषय पर जानकारी ढूंढता है, वह क्या कर रहा है? छात्र अखबार में किसी विषय पर जानकारी ढूंढ रहा है तो वह स्कैनिंग कर रहा है। अगला क्वेश्चन है, चांगपा जनजाति ठंडे रेगिस्तान में रहते हैं। अगला क्वेश्चन है, शिक्षिका ने विद्यार्थी से बीज लाने को कहा और उन्हें लगाने के लिए कहा। एक शिक्षण सहायक के रूप में उन्हें इसका उपयोग करना होगा। इसका सही आंसर है सामुदायिक संसाधन के रूप में किसान। अगला क्वेश्चन है, एक व्यक्ति 6 सितंबर 2020 को साढ़े ग्यारह बजे ग्यारह बज के तीस मिनट पर यात्रा शुरू करता है और 8 सितंबर को 3 बजे पहुंच जाता है और बाईस दो हज़ार दो सौ सत्तर किलोमीटर की दूरी तय करने में उसकी चाल क्या रहेगी? तो चाल बराबर होता है दूरी बटे समय, तो हो जाएगा कुल दूरी, कुल दूरी बटे कुल समय। तो हम यहाँ दूरी दिया हुआ है 2270, पूरा समय निकाल के नीचे रख देंगे। यहाँ देखिए समय में इसमें सुबह या शाम नहीं दिया, इसलिए क्लियर नहीं है। अगला क्वेश्चन है, एक फ्रेज दिया गया था यूनिटी इन डाइवर्सिटी, किसने दिया है? तो इसको पंडित जवाहरलाल नेहरू ने दिया है। अगला क्वेश्चन है, कौन सा उच्च स्तरीय कौशल जिसमें अपनी सोच के बारे में सोचना शामिल है? तो ये परासंज्ञान। अगला क्वेश्चन है, बच्चे किस प्रक्रिया से बेहतर सीखते हैं? बाल केंद्रित शिक्षा के द्वारा। अगला क्वेश्चन है, मूल्यांकन कैसा होना चाहिए? मूल्यांकन फीडबैक और इम्प्रूवमेंट के लिए होना चाहिए बच्चों के। भारत का राष्ट्रीय वृक्ष बरगद है। एनसीएफ 2005 से दो क्वेश्चन पूछे गए थे। बहुभाषिकता से क्वेश्चन एक क्वेश्चन पूछा गया था। त्रिभाषा सूत्र और मातृभाषा से क्वेश्चन पूछे गए हैं। पोर्टफोलियो, पोर्टफोलियो से संबंधित दो क्वेश्चन पूछे गए हैं। फूड से संबंधित क्वेश्चन पूछे गए हैं। और इसमें एसएसटी में सोशल साइंस में भारत शासन अधिनियम उन्नीस सौ सैंतालीस से क्वेश्चन पूछा गया है। रोलाट एक्ट से क्वेश्चन पूछा गया है। हड़प्पा सभ्यता से क्वेश्चन पूछा गया है। एक क्वेश्चन है, तमिल में भूस्वामी को क्या कहते हैं? अगला है, जेंडर रूढ़िवादिता से क्वेश्चन पूछा गया है। लर्निंग स्किल से पूछा गया है। सृजनात्मकता से पूछा गया है। जेडपीडी और स्कैफोल्डिंग से क्वेश्चन पूछा गया है। एनईपी 2020 से क्वेश्चन पूछा गया है। सामाजिकरण से और मूल्यांकन से संबंधित क्वेश्चन पूछा गया है। और मैथ में वैन हिले से क्वेश्चन पूछा गया है। लर्निंग डिसेबिलिटी से क्वेश्चन पूछा जा रहा है, हर शिफ्ट में पूछा जा रहा है। अगला क्वेश्चन है, किसी पासे को उछालने पर अभाज्य संख्या आने की पॉसिबिलिटी क्या है? जब पासा है तो उसमें एक, दो, तीन, चार, पाँच, तीन, चार, पाँच और छः, छः संख्याएं होती हैं। तो इसमें अनुकूल परिणाम क्या होगा? इसमें अभाज्य संख्या पूछा है कौन कौन सी होंगे, तो यहाँ दो, तीन और पाँच होगा। तो अन, अनुकूल परिणामी संख्या हो जाएगा, अनुकूल परिणामी परिणामी संख्या बटे कुल परिणाम, कुल परिणाम। तो अनुकूल परिणाम क्या होगा? दो, तीन, चार, यानी अभाज्य संख्या है तो तीन बटे कुल परिणाम कितनी है? छः है, तो एक बटे दो हो जाएगा। इसका सही आंसर एक बटा दो होगा। अगला क्वेश्चन है, कोई टीचर मैथ की क्लास को इंटरेस्टिंग बनाने के लिए क्या करेगा? इसका ऑप्शन नहीं पता है, मतलब क्वेश्चन दिया गया था। तीनों लोगों को जानने वालों को क्या कहते हैं? त्रिलोकी। विशेषण क्या होता है? अगला क्वेश्चन है, किसी सोसाइटी में रूल मेंटेन करने के लिए वहाँ के लोग कैसा व्यवहार करेंगे? ये सब क्वेश्चन एग्जाम में डेली इन टॉपिक से पूछा जा रहा है। ऑनलाइन एग्जाम में ये सभी क्वेश्चन रिपीट होते रहते हैं, इसलिए इन्हें अच्छे से पढ़ें। अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो को लाइक करें और अपने दोस्तों तक शेयर करना ना भूलें। जय हिंद।